रैली हो रही थी तब अखिलेश ने भदोही से योगी सरकार को घेरा था और आज आगरा से चुभने वाला हमला किया।
जिसके कारण जान जा रही है।
किसानों को लेकर अखिलेश का डबल अटैक। पहले ट्वीट के जरिए कसा योगी सरकार पर तंज, फिर बयान देकर किया भाजपा को चैलेंज।
मैं बधाई देता हूं किसानों को जो एक साथ इकट्ठे खड़े हो गए हैं। किसानों का सम्मान भारतीय जनता पार्टी को करना चाहिए। किसानों का अपमान देश नहीं स्वीकार करेगा।
मुजफ्फरनगर में किसानों की महापंचायत की तपिश यूपी की सियासत को और गरमाने लगी और किसान आंदोलन के गर्म होते सियासी तवे पर विपक्षी दलों ने भी रोटियां सेकने की कवायद तेज कर दी है। इस मामले में सबसे आगे दिख रहे हैं सपा अध्यक्ष akhilesh yadav, जो दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह एक्टिव हो चुके हैं और उन्हें किसान आंदोलन के तौर पर अपने तरकश में बड़ा सियासी तीर मिल गया है, जिसके जरिए वो सरकार पर लगातार हमला कर रहे हैं। पहले akhilesh yadav का वो ट्वीट देखिए जिसके जरिए उन्होंने फिर भाजपा को निशाने पर लिया है। कल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक तरफ किसानों की और दूसरी तरफ पूर्वी उत्तर प्रदेश में शिक्षकों और आम जनता की अभूतपूर्व एकजुटता ने दिखा दिया है कि भाजपा की दमनकारी, विभाजनकारी, दम्भी सत्ता अब कभी वापस नहीं आएगी। ये भाजपा के कहर के खिलाफ जनमत की लहर है। भाजपा खत्म। ये ट्वीट akhilesh yadav ने सुबह किया और इसके बाद जब वो आगरा पहुंचे तो वहां भी उन्होंने भाजपा पर किसानों के साथ वादा खिलाफी का आरोप लगाया और कहा कि भाजपा ने किसानों से दो हज़ार बाईस तक आय दोगुनी करने का जो वादा किया था वो अधूरा क्यों है।
जिस तरह से सपने दिखाए थे भारतीय जनता पार्टी ने कि उनकी पैदावार की आय दोगुनी कर देंगे, आय दोगुनी किसानों की नहीं की, बल्कि हर चीज़ की महंगाई दोगुनी कर दी। सरकार को इसका जवाब देना चाहिए।
मुजफ्फरनगर में महापंचायत के जरिए किसानों ने शक्ति प्रदर्शन किया और सरकार पर कृषि कानून वापस लेने का दबाव बनाने की कोशिश की। उधर सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने भी किसान आंदोलन के सहारे सरकार को घेरने की कवायद तेज कर दी। साफ है कि भले ही किसान आंदोलन को गैर सियासी बताया जा रहा हो, लेकिन इस आंदोलन की तासीर पूरी तरह सियासी है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। ABP Ganga के लिए आगरा से नितिन उपाध्याय के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।